स्वागत है बच्चों आप सभी का आपके अपने चैनल Sanskrit ki Pathshala में। आज हम न्यू जो हमारे बिगनर्स बच्चे हैं, जो अभी संस्कृत पढ़ना सीख रहे हैं, उनके लिए वीडियो लेकर के आए हैं पुष्पों के नाम संस्कृत में, अर्थात फूलों के नाम संस्कृत में पढ़ेंगे। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो शुरू करते हैं पुष्पों के नाम संस्कृत में। कनेर, कनेर को क्या कहते हैं हिंदी में? कनेर कहते हैं और संस्कृत में क्या कहते हैं? कर्णोरह। कमल, हिंदी में क्या कहते हैं? कमल। तो और संस्कृत में जो नीला कमल होता है उसको कहते हैं इंदीवरम। और जो श्वेत कमल होता है अर्थात सफ़ेद कमल होता है उसको कहते हैं कैरवम। आगे आगे है कमल। अगर लाल रंग का कमल होगा तो उसको क्या कहेंगे? कोकंदम या पद्यम। आगे है कुमुदनी। कुमुदनी को कहते हैं कुमुदम। कुंद को कहते हैं कुंदम। केवड़ा होता है केतकी। आगे गुलाब को संस्कृत में क्या कहते हैं? पाटलम। और गेंदे को क्या कहते हैं? स्थल पद्यम। आगे हर सिंगार का जो फूल होता है उसको क्या कहते हैं? शेफालिका। नेवारी को कहते हैं नवमालिका। चंपा को क्या कहते हैं? चंपकः। आगे रात की रानी, रात की रानी को क्या कहते हैं? रजनीगंधा। और बेला को क्या कहते हैं? मल्लिका। बेला को क्या कहते हैं? मल्लिका। और दोपहरिया को क्या कहते हैं? बंधुकः। आगे मालती को क्या कहते हैं? मालती पुष्पम। आगे है जूही। जूही को क्या कहते हैं? युथिका। कनेर को कहते हैं कर्णिकारः। मौलसरी को कहते हैं बकुलः। जवा पुष्प जो होता है उसको कहते हैं जपा पुष्पम। चमेली को कहते हैं जाति पुष्पम या नवमल्लिका भी कहते हैं। और आखिरी ये है हमारा चंदन। चंदन को क्या कहते हैं? श्रीखंडम। आगे और श्रीखंडम को और क्या कहते हैं हम? जाम्बझम भी कहते हैं। सूरजमुखी, सूरजमुखी को क्या कहते हैं? सूर्यवितम या सुवंचला। आगे लास्ट गुलमोहर को क्या कहते हैं? राजाभरण या कृष्ण, कृष्णचढ़। तो ये हो गया हमारा फूलों के नाम। ये हमने पढ़ लिए संस्कृत में कि फूलों को क्या कहते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।